तो ये शायद मोजो का 6th या फिर 7th एपिसोड रहेगा आपने इसके पहले फिर्स्ट वीडियो में अन्वीलिंग सब देख लिया, सेकेंड वीडियो में मैंने कुछ फिल्टर्स चेंज किये, थर्ड वीडियो में मैंने शायद आइल चेंज वगर देखा है, फोथ में मैंने सब फिल्टर्स वगर दिखा है, फिफ्ट में शायद मैंने सस्पेंशन दिखाया है, शिक्स्थ में मैंने जो अंदर लांबडा सेंसर रहता है, फ्रंट पे, वो मेरे को डाउट था, तो वो भी दिखाया है, और अभी ये शायद सेवेंट एपिसोड रहेगा, मुझे ध्यान में नहीं रह रहे है सब, तो ये गलत हो जाए, तो प्लीस पुरा मत मानना, तो सेवेंट वीडियो में अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, मैं जाओंगा बाइक लेके, एसके आटो पे, और वाँ पे पूरा का पूरा थ्रॉटल बॉड़ी हम निकाल के अच्छे से क्लीन करेंगे, थ्रॉटल बॉड़ी और जो अपना फ्यूल पॉम्प है, नाट पॉम्प, सॉरी, एफाई है, फ्यूल इंजेक्टर, वो क्लीन करेंगे, तो वो सब आपको में दिखाऊंगा, क्योंकि इसका जो अभी वो जो पॉजिंग का एश्यू है, वो अभी भी विल्कुल सॉल नहीं हो रहा है, इस्पेशली जब ऐसे थंडी जादा रहेगी बाहर, या फिर कोल स्टार्ट है, ऐसे खड़-खड़-खड़-खड़-खड़ करके, जैसे पेट्रोल खतम होने वाला है, ऐसे फील देती है, at least miss firing rare कुछ नहीं होता है, लेकिन ignition coil जैसे के जाद पार्क नहीं दे रही है, या फिर एक cylinder फाइर नहीं कर रहा है, अगर twin cylinder है और एक cylinder उसमें fire नहीं कर रहा है या फिर petrol खतम होने वाला है तो जब करते है ना इसे pause जैसा इसे गाड़ी एक दम ऐसे खीच जाती है एंजिन खीच जाता है अंदर वैसे feeling देती है तो मैं बहुत कुछ ट्राइ कर चुका हूं स्वाल नहीं हो रहा है तो धीरे धीरे जैसे टाइम मिलता है गाड़ी का प्रोग्रेस एक एक चीज़े करके करता हूं तो आगे अभी मैं शूट करूंगा सीधा SK Auto Care से वैसे अच्छली वो शूट हो चुका है यह में सिप इंट्रो बना रहा हूं अभी क्योंकि उसमें मैंने इंट्रो शायद डीटेल से डाला नहीं है तो आप लोगों को समझ पढ़ जाए कि मैं क्यों लेके जा रहा हूं SK पे और SK मैं इसलिए लेके जा रहा हूं ताकि थोड़ा सा एक प्रोफेशनल हेल्प ही मिल जाए मुझे क्योंकि घर पे खोलने बैड़ गया और कुछ मेरे पास सामान नहीं है टूल नहीं है यह बाइक फर्स टाइम लगेगा एक्स्ट्रा उसे अच्छा इस पे कैसा है थोड़ा बंदे रहते हैं उधर एक्षाथ हाइड्रोलिक बेट्रोजिक रहते हैं तो वह सब चीजे कुछ कि अच्छे से खोलना पड़ा तो फटाक से मदद मिल जाती है और कुछ लाना भी पड़ा तो आसपास शॉपस है तो हम लोग ले के आ सकते हैं तो अब मिलते हैं सीधा SK पे रहे बुल आसब का अटे हैं तो लोग प्रोड तो लोग श्र सब्साइब बार का से टीजे अच्छे लूग्छ चांच अब्सेट लूग ऑ हैं उधर षांडे का अटनक अट बट झैड में रहें चेंखिता हैं वह थे लोग च्त वाने पार एंग हैं जाट बश औरस वाद so I thought I'll get the bike here to SC AutoCair and get the throttle body checked once throttle body is now out and this is how it looks it's not that bad but of course it is filled we'll get it cleaned now oh, quite a lot of dirt actually this should not be happening inside a throttle body in fairly simple throttle body so this is the TPS sensor, I've changed this also I've not shown it in the previous video but it has changed still it is having issue petrol is enough, you have to remove it in the tank we've removed the injector too we'll check it and clean it and then we'll fix it back yellow by the way to remove the fuel injector and the throttle body and all you need to remove the plate that is covering this part over here on the bike which holds the battery so remove all that then loosen both the bolts for the air filter and there's one more bolt over here which opens from that side so open that and then this pops out and then you can pop out the throttle body and the fuel injector is on this part over here okay you can see that hole it is not on the actual throttle body you need to remove the left and side right panels also obviously to get easy access to everything not much to open unlike dominar where we need to open everything but these guys know the trick for dominar too cleaning the injector and throttle body with petrol first it's the injector there's lot of dirt in the air filter too so the bottom part we'll remove it and clean it this is still work in progress look at all the black color cleaning up both is done the other side too quite new quite cleaned cleaning it with anti-rust stuff also carpet and choke cleaner actually it's easy to do I can test that in the air filter I can test it I've just finished this part and I'll spray it कमएप CommunistUSछ थुआ cushy थू उननने द्यूजिक पिर रेख dal प्यार कॉच पिर थेर थे चुण प्यां seriously कहाँ अच्छिः आप धो, कर टो द्यूच प सर लाद, घ्र गच्छिए लाद रेख कार मॉद्व Tintश उना तूर वош्जाट सेविक लेख तो मॉदों का है which is for that one that's the airbox excess oil and all that comes out so it's a drain for that section and that is open in my bike so this is why we can try more and get rid of it so this is the job we did in this car we have clean the throttle body and fuel injector and the intake system engine head which is all cleaned and the baddest and the air filter उसमें एक drain pipe होता है, drain hole होता है, जो open था मेरे bike में, वो हमने seal किया, आपको last में दिखा रहेगा, तो ये सब चीजे करने के बाद SQ Auto Care पे, अभी मैंने एक चीज नोटीस की है, अभी जब मैं गाड़ी भगा रहा हूँ, full speed पे, ना, higher rpm पे, मेरा normal riding style बहुत काम है, 3-4,000 rpm पे clip डाली थी, जो मैं गाड़ी भगा रहा हूँ, तो अगर वैसे high rpm पे रख रहा हूँ, तो गाड़ी काफी smooth चल रही है, मदर, smooth in the sense, जो missing का issue आ रहा है, या फिर जो petrol खतम होने का issue, sign आता है, जो normal cold start पे आता है, आप ले हों को, जो मुझे इस वाइक में lower rpm पे, गाड़ी थंडे होने पे जो जादा आता है, गरम हो जाने के बाद बहुत कम हो रहा है अभी, hardly notice होता है, अगर गाड़ी मैंने full speed पे भगाई है, constant high rpm पे, तो तो बिल्कुल पता नहीं चल रहा है, और उसके बाद थोड़ी देर और मैं कि इधर इसकी coil की तर loose connection वगेरा है, या फिर coil थंडे होने पे issue हो रहा है, जैसे पानी डालने पे होता है, dominant के coil पे, तो वो शायद issue हो रहा है coil पे, या फिर जो लांबरा sensor है, जो मैं अलड़ी दो change का शुका हूँ, एक दूसरे बाइक का लगाया था, और जो मेरे बाइक क्लीन करके भी फिर से लगाया, तो भी solve नहीं होता, मेभी ये दोनों लांबरा sensor अलड़ी खराब थे, तो मुझे तीसरा एक लांबरा sensor try करना पड़ेगा, और fourth point है, third point जो है, वो है मेरे ECU में किदर तो भी कुछ तो issue है, या किसी और sensor में कुछ issue है, जो later stage पे, जैसे ही मै काम करता हूँ आगे one by one चीज़े जब मैं solve करता हूँ, try करता हूँ, वो आपको वीडियो के माधियम से, वीडियो के, मेरे vlogs के माधियम से आपको पता चल जाएगा, you will come to know by my vlogs, but एक help चीए मुझे सब भी लोगों से, ये जो मेरे vlogs है, please share कीजिए, मोजो के groups में, मोजो के owners स करते, शायद उन्होंने कभी ये issue solve, issue कि आया रहेगा, उनके bike को और issue solve किया होगा, तो at least comment कर देंगे solution, तो मैं वो भी try करूंगा, तो शायद हमारी bike फटा-फट solve हो जाए issue, हमारे bike का issue फटा-फट solve हो जाए, and मैं modifications के और next step शुरू कर दू, color भी change करना है bike का, headlight setup, fog lamp setup भ तो, thanks for watching till the end, and मिलते हैं नए वीडियो में आप सभी लोगों से, like, share, do you know where secrets go, cause I've forgotten mine, they've slipped out of my control, and you know where they hide, mmm, your love's a little heavy, you're touching me already, and it's working up my nerves, you should probably forget me, cause I'm terrified you'll get me when I'm at my